नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है YouTube channel M S advisor में। और इस वीडियो में हम लोग deled Course-501 के 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे। जैसा कि पहले भी हम लोगों ने तीन वीडियो में जो है 10-10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किया था, जिसमें कि फर्स्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि क्वेश्चंस का क्या पैटर्न होगा, कितने कितने मार्क्स के जो है कितने क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, टोटल कितने मार्क्स आपका एग्जाम होगा और कितने घंटे के जो है आपका एग्जामिनेशन होगा। अगर आपने ये सब वीडियो नहीं देखा है तो इस Playlist का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहाँ आप जो है इस वीडियो को देख सकते हैं। वहाँ पे जो है बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी कराए गए हैं, तो आप जो है उस वीडियो को देख सकते हैं। और दोस्तों आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ जो है वीडियो को जरूर लाइक किया करें और जो अपने फ्रेंड्स के साथ व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप या फिर इंस्टाग्राम ग्रुप पे जरूर शेयर करें, ताकि सभी तक ये क्वेश्चंस पहुंच सकें और सभी जो अपने तैयारी को अच्छे से कर सकें। दोस्तों बस मेरा प्रयास है कि जितने भी स्टूडेंट इस चैनल के साथ जुड़े हुए हैं तो वो deled के एग्जाम में पहली बार में जो है वो पास हो और अच्छे मार्क्स के साथ जो है वो पास हो। तो दोस्तों आप भी इसमें ज़रूर सपोर्ट करें और इस वीडियो को जो है शेयर करें। तो चलिए दोस्तों आज का जो 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो है उसको पहले हम लोग कर लेते हैं। ये क्वेश्चन जो है deled के स्टडी मटेरियल 501 से लिया गया है। अगर इसमें फर्स्ट क्वेश्चन देखें तो इसमें दिया गया है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत अध्यापक की भूमिका है। तो इसमें बताना है कि अध्यापक की क्या भूमिका है अधिकार अधिनियम 2009 के अंतर्गत। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं। इसमें जो ऑप्शन ए है अभिभावकों से नियमित संपर्क और उसके बच्चों की प्रगति से अवगत कराना, और ऑप्शन बी है बच्चों का सतत व व्यापक मूल्यांकन करना, और ऑप्शन सी है पाठ्यचर्या संपादन के लिए नवाचारी विधियों यथा खेल, निर्देशन, भ्रमण तथा रचनात्मक विधियों का उपयोग होना चाहिए, और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। आपको जो भी इसमें सही आंसर लगता है वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन डी, यानी जितने भी इसमें ऑप्शन दिए गए हैं सभी सही हैं। आप इस क्वेश्चंस को अच्छे से कर लें, ये बहुत ही जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 जो है इसके अंतर्गत जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं इसको आप अच्छे से कर लें, क्योंकि ये क्वेश्चंस जो आपको वेरी शॉर्ट आंसर टाइप या फिर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में ये आ सकते हैं। और फिर अगला जो क्वेश्चंस है, भारतीय संविधान में शिक्षा का प्रावधान है। तो भारतीय संविधान में क्या शिक्षा का प्रावधान है वो आपको बताना है। इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि ऑप्शन ए है केंद्र सूची में, और ऑप्शन बी है समवर्ती सूची में, और ऑप्शन सी है राज्य सूची में, और ऑप्शन डी है आरक्षित सूची में। इसमें जो भी आपको सही आंसर लगता है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं कि भारतीय संविधान के शिक्षा का क्या प्रावधान है। तो इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी समवर्ती सूची में। और फिर अगला जो क्वेश्चन है, विद्यालय की प्रबंधन समिति में 50% महिलाएं होनी चाहिए, यह प्रावधान है। यहाँ पे या हो गया है, यहाँ पे यह होगा। तो इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि ऑप्शन ए है राज्य शिक्षा निदेशालय, और ऑप्शन बी है शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, और ऑप्शन सी है नई शिक्षा नीति 1986, और ऑप्शन डी है उपयुक्त में से कोई नहीं। आपको जो भी इसमें सही आंसर लगता है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन बी, यानी शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009, ये इसका सही आंसर है। और फिर अगला जो क्वेश्चन है वो है खंड संसाधन केंद्र यानी ब्लॉक रिसोर्स सेंटर, जिसको कि आप लोग brc कहते हैं, इसका क्या उद्देश्य है? तो इसमें देखिए चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, जो भी उद्देश्य है इसका वो आपको बताना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ये क्वेश्चंस आपको जो वेरी शॉर्ट आंसर टाइप या फिर शॉर्ट आंसर टाइप में भी ये क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि ऑप्शन ए दिए हुए हैं diet की गुणवत्ता बढ़ाना तथा एक खंड केंद्र में 100 गांवों का समूह होता है। और ऑप्शन बी है अध्यापक और विद्यालयों को शैक्षिक मार्गदर्शन देना। और ऑप्शन सी है विद्यालय स्तर पर गुणवत्ता सुधार क्रियाकलापों को कार्यान्वित करना। और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो इसमें जो भी आपको सही आंसर लगता है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं कि brc का क्या उद्देश्य है। इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी उपयुक्त सभी। तो इसमें जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं सभी सही हैं। ये जो है brc के सभी उद्देश्य हैं, तो आप इस क्वेश्चन को अच्छे से कर लें। और फिर अगला जो क्वेश्चन है, निम्न में से कौन संकुल संसाधन केंद्र की भूमिका नहीं है? तो इसमें देखिए बोला जा रहा है कि संकुल संसाधन केंद्र की भूमिका नहीं है। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि ऑप्शन ए है विद्यालय चलाने के लिए नियम तथा क्रियाविधि तैयार करना, और फिर ऑप्शन बी है विद्यालय निधि प्रबंधन और बंटन, और ऑप्शन सी है पाठ्यचर्या का कार्यान्वयन वो अध्यापक कार्यशाला का आयोजन, और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे देखिए दिया गया है संकुल संसाधन केंद्र की भूमिका नहीं है, तो इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन डी, यानी जितने भी इसमें भूमिका दिए गए हैं ये सारे जो हैं गलत हैं। और फिर अगला जो क्वेश्चन है वो है शिक्षा के विकेंद्रीकरण का उदाहरण नहीं है। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, जो भी आपको सही ऑप्शन लगता है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसमें जो ऑप्शन ए दिया गया है diet, और ऑप्शन बी है brc, और ऑप्शन सी है crc, और ऑप्शन डी है ncert. तो आपको जो भी सही आंसर लगता है ये आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन डी यानी ncert। तो इसमें जो है शिक्षा के विकेंद्रीकरण का उदाहरण जो है ncert नहीं है। तो इसमें देखिए जो चार ऑप्शन जो दिए गए हैं diet, brc, crc या फिर ncert, इसके बारे में आप अच्छे से पढ़ लें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और फिर इसमें देखिए अगला जो क्वेश्चन है, परिहार पाठशाला का अभिप्राय है। तो इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि ऑप्शन ए है एक प्रकार की रात्रि पाठशाला, और ऑप्शन बी है अनाथ व गरीब बच्चों की पाठशाला, और ऑप्शन सी है शिक्षा कर्मियों द्वारा संचालित विद्यालय, और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो आपको जो भी सही आंसर लगता है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन ए यानी एक प्रकार की रात्रि पाठशाला। और फिर अगला जो क्वेश्चन है, जिला प्राथमिक शिक्षा परियोजना यानी डीपीईपी विश्व की सबसे बड़ी परियोजनाओं में से एक है, जिसे किसके सहयोग से उन्नीस सौ पंचानवे में आरंभ किया गया। इसमें बताना है कि किसके सहयोग से जो है इसको आरंभ किया गया था उन्नीस सौ में। इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि ऑप्शन ए है विश्व बैंक और ऑप्शन बी है unicef और ऑप्शन सी है यूएनओ और ऑप्शन डी है अमेरिका सरकार। तो इसमें जो भी आपको सही आंसर लगता है वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों आप कमेंट जरूर करें क्योंकि इससे आपको जो है ज़्यादा दिनों के लिए याद रहेगा। तो इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन ए, यानी विश्व बैंक के सहयोग से जो है इसको स्टार्ट किया गया था। और फिर अगला जो क्वेश्चन है, surve seeksha abhiyan की शुरुआत कब हुई थी? तो आपको ईस्वी का नाम इसमें बताना है कि surve seeksha abhiyan का शुरुआत कब हुआ था। इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें कि ऑप्शन ए है 2001 में, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ अंठानवे, ऑप्शन सी है 2008 में, ऑप्शन डी है 2005 में। तो आपको इसमें बताना है कि surve seeksha abhiyan की शुरुआत कब हुई थी। आपको जो भी सही ऑप्शन लगता है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसका जो सही जो आंसर है वो है 2001, यानी 2001 में जो है surve seeksha abhiyan की शुरुआत की गई थी। और फिर अगला जो क्वेश्चन है, surve seeksha abhiyan की विशेषताएं हैं, तो इसकी क्या विशेषताएं हैं वो आपको बताना है। इसमें देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, जिसमें से कि ऑप्शन ए है एक निश्चित समय अवधि में प्रारंभिक शिक्षा के सार्वत्रिकीकरण की प्रक्रिया पूरी करना, और फिर ऑप्शन बी है सामाजिक न्याय को प्रोन्नत करना, और ऑप्शन सी है राज्यों के लिए प्राथमिक शिक्षा के क्षेत्र में स्वयं का दर्शन विकसित करने का अवसर, और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। तो आपको इसमें बताना है कि surve seeksha abhiyan की क्या विशेषताएं हैं। आपको जो भी सही आंसर लगता है वो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसका जो सही जो आंसर है वो है ऑप्शन डी, यानी उपयुक्त सभी। तो इसमें जितने भी ऑप्शन दिए गए हैं वो सभी सही हैं। ये जो है surve seeksha abhiyan की विशेषताएं हैं। तो आप इस क्वेश्चंस को अच्छे से करें क्योंकि ये क्वेश्चंस आपको जो very short answer type questions में आपको ये पूछे जा सकते हैं, या, या फिर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस में भी जो है ये आपको पूछे जा सकते हैं कि ये surve seeksha abhiyan की क्या विशेषताएं होती है। तो यही था आज का 10 इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। ये सभी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, आप इसको जो है अच्छे से कर लें। और आगे इसी तरह से जो है आपके लिए हम ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस और फिर आगे जो है आपके लिए वेरी शॉर्ट आंसर टाइप या फिर शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस भी लाएंगे। बस आप जो अपना रिस्पांस अच्छे से दीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए ताकि सभी तक जो है ये मटेरियल पहुंच सके और सभी जो है अपने तैयारी को अच्छे से कर सकें। और दोस्तों अगर आप इस चैनल पे नए हैं और वीडियो को देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे आपको एक सब्सक्राइब वाला बटन दिख रहा होगा, उसको आप क्लिक कर दें। उसके बाद एक नोटिफिकेशन का बेल आएगा, उसे भी क्लिक कर दें, तो उससे हमारा वीडियो सबसे पहले आपको फ्री में मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ। और दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।